नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सक्सेस स्टेप्स के इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम विटामिन से जुड़े 40 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस वीडियो में कवर करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, सामान्य विज्ञान जो हमारा सब्जेक्ट है उसका एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक होता है विटामिन, तथा इस टॉपिक से प्रतिवर्ष चार से पाँच प्रश्न सभी प्रकार की परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में हमने जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बन सकते थे विटामिन से रिलेटेड, उन सभी को इस वीडियो में सम्मिलित किया हुआ है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा, तथा अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा इसी तरह के और इम्पॉर्टेंट वीडियोज़ को पाने के लिए। तो ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा प्रश्न है, विटामिन सी का रासायनिक नाम आपसे पूछा जा रहा है। तो विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम आपका होता है एस्कॉर्बिक एसिड, यानी ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही है। विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। अगला हमारा प्रश्न है, रतौंधी यानी कि जो नाइट ब्लाइंडनेस होती है वो किस विटामिन की कमी के कारण होती है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो रतौंधी नामक रोग जो होता है वो विटामिन ए की कमी के कारण होता है, तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, विटामिन ए की कमी के कारण रतौंधी नामक रोग होता है। अगला हमारा प्रश्न है, विटामिन सी का निम्नलिखित में से सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या माना जाता है? तो आंवला, यानी ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत आंवला माना जाता है। अगला हमारा प्रश्न है, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो बेरी बेरी जो रोग होता है यह विटामिन बी वन की कमी के कारण होता है, तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, विटामिन बी वन की कमी के कारण बेरी बेरी नामक रोग होता है। अगला हमारा प्रश्न है, वसा में घुलनशील विटामिन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, ये आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा कि वसा में घुलनशील विटामिन कौन होता है या जल में घुलनशील विटामिन कौन होता है। दो प्रश्न जो है हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछे पूछे जाएंगे, क्योंकि ये लगभग पचास से ज़्यादा बार, पचास से ज़्यादा बार कई प्रकार की परीक्षाओं में पूछे गए ये दो प्रश्न हैं, तो इन्हें आप जरूर से याद करिएगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वसा में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से होते हैं। तो दिए गए जो उपयुक्त सभी ऑप्शन है वो सही हैं, यानी कि विटामिन ए आपका हो गया, विटामिन डी हो गया, विटामिन के, ये तीन विटामिन जो हैं ये वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं। इसके अलावा विटामिन ई भी जो होता है वह भी वसा में घुलनशील होता है। तो इस प्रकार चार विटामिन होते हैं, आपका हो जाएगा पहला ए हो जाएगा, दूसरा डी हो जाएगा, तीसरा ई हो जाएगा और चौथा के हो जाएगा, यानी ए डी ई के, ये चार विटामिन होते हैं जो वसा में घुलनशील होते हैं। आप इसे, इन्हें आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ये आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। वहीं अगले विटामिन की अगर हम बात करें जल में घुलनशील, तो दो विटामिन होते हैं जो जल में घुलनशील होते हैं, विटामिन बी और विटामिन सी, तो इन्हें भी आप याद रखिएगा।
जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन से होते हैं? तो विटामिन बी और विटामिन सी। और वसा में घुलनशील विटामिन कौन से होते हैं? तो विटामिन ए, डी, ई, के। तो इन्हें आप याद रखिएगा। अगला हमारा प्रश्न है, विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन बी का रासायनिक नाम होता है थायमीन, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। विटामिन बी का रासायनिक नाम होता है थायमीन। अगला हमारा प्रश्न है, विटामिन ए का रासायनिक नाम आपसे पूछा जा रहा है। तो विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है? तो रेटिनॉल, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। अगला हमारा प्रश्न है, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो स्कर्वी नामक जो रोग होता है वो किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो विटामिन सी, यानी ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। विटामिन सी की कमी के कारण स्कर्वी नामक रोग होता है। अगला हमारा प्रश्न है, विटामिन डी का सबसे सर्वोत्तम स्रोत क्या होता है? तो विटामिन डी का सबसे सर्वोत्तम स्रोत क्या माना गया है? तो सूर्य का प्रकाश, यानी ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। जो सनलाइट होती है, जो सूर्य का प्रकाश होता है, वह विटामिन डी का सबसे उत्तम स्रोत माना जाता है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। अगला हमारा प्रश्न है, विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम आपसे पूछा जा रहा है। तो विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या होता है? तो बायोटीन, यानी ऑप्शन जो बी है इसका बिल्कुल सही है। जो बायोटीन होता है वह विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम होता है। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, बायोटीन। अगला हमारा प्रश्न है, नपुंसकता या बंध्यता किस विटामिन की कमी के कारण होता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो विटामिन ई की कमी के कारण उपयुक्त बीमारी होती है किसकी? नपुंसकता की या बंध्यता की। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, विटामिन ई की कमी के कारण। अगला हमारा प्रश्न है, विटामिन के का रासायनिक नाम क्या होता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो विटामिन के का रासायनिक नाम क्या होता है? तो फिलोक्विनोन, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। फिलोक्विनोन विटामिन के का रासायनिक नाम होता है, तो आप इसे याद रखिएगा, फिलोक्विनोन, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। चौदहवां प्रश्न हमारा है, मछलियों के यकृत के तेल में कौन सी विटामिन की बहुलता होती है, आपसे पूछा जा रहा है। तो मछलियों के तेल में सबसे अधिक मात्रा में विटामिन डी पाया जाता है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? विटामिन डी जो होता है वह मछलियों के तेल में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो ऑप्शन इसका डी बिल्कुल सही हो जाएगा। सॉरी, ऑप्शन इसका निगलेक्ट कीजिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन डी। कौन सा विटामिन? तो विटामिन डी इसका राइट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न है, कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो विटामिन सी, यानी ऑप्शन जो सी इसका बिल्कुल सही है। विटामिन सी जो होता है वह गर्म करने पर नष्ट हो जाता है। अगला हमारा प्रश्न है, विटामिन डी की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? Super important.
तो विटामिन डी की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो विटामिन डी की कमी के कारण रिकेट्स रोग होता है बच्चों में। तो इसे भी आप याद देखिएगा, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि जो रिकेट्स नामक रोग होता है वह वयस्कों में होता है या बच्चों में होता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों में होता है रिकेट्स नामक रोग विटामिन डी की कमी के कारण। वहीं अगर आपसे पूछ ले कि विटामिन डी की कमी के कारण वयस्कों में कौन सा रोग होता है, तो वयस्कों की अगर बात हो तो वयस्कों में विटामिन डी की कमी के कारण रोग होता है ऑस्टियोमलेशिया। तो इसे भी आप याद देखिएगा, रोग का नाम है ऑस्टियोमलेशिया। यह विटामिन डी की कमी के कारण वयस्कों में होता है। तो दोनों आपको याद रखना है, विटामिन डी के कमी के कारण बच्चों में रिकेट्स रोग होता है और विटामिन डी की कमी के कारण वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग होता है। अगला हमारा प्रश्न है, विटामिन शब्द किसने दिया था? एक चीज आपको याद रखना है, जहां पे विटामिन शब्द की बात हो तो वहां पे आपका राइट आंसर हो जाएगा सी फंक के द्वारा। वहीं अगर विटामिन की खोज, ये दोनों अलग अलग है। विटामिन शब्द का बात हो जहाँ पे तो वहाँ पर आपका आंसर दूसरा होगा और विटामिन की खोज जहाँ पे बात हो वहाँ का आंसर आपका दूसरा हो जाएगा। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं विटामिन शब्द की किसने दिया था, तो जो विटामिन शब्द है यह दिया गया था सी फंक के द्वारा। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, वैज्ञानिक सी फंक ने विटामिन शब्द का सबसे पहले उपयोग किया था। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल से सी फंक। अगला हमारा है, रक्त का थक्का बनाने में सहायक कौन सा विटामिन होता है? तो रक्त का थक्का बनाने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो विटामिन जो होता है के होता है, यह रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही, विटामिन के। अगला हमारा है, विटामिन ए और विटामिन बी के आविष्कारक आपसे पूछा जा रहा है। तो विटामिन ए और विटामिन बी का आविष्कार किसने किया था? तो मैकुलन ने, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, मैकुलन ने विटामिन ए और विटामिन बी का आविष्कार किया था। तो राइट आंसर ऑप्शन बी इसका है मैकुलन। अगला हमारा है, विटामिन ए की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो रतौंधी, यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस। तो आप इसे याद रखिएगा, रतौंधी किसकी कमी के कारण होता है? विटामिन ए की। अगला हमारा है, विटामिन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? यही इसकी हम बात कर रहे थे। तो विटामिन की खोज की थी हॉपकिंस ने। आप याद रखिएगा, विटामिन की खोज की थी हॉपकिंस ने। वहीं अगर आपसे पूछे कि विटामिन शब्द का प्रयोग सबसे पहले कौन किया था, तो सी फंक आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोनों आपको याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। अगला हमारा है, विटामिन से हमें कितनी ऊर्जा मिलती है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो विटामिन से हमें किसी भी प्रकार की ऊर्जा नहीं प्राप्त होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए शून्य, यानी जीरो कैलोरी ऊर्जा हमें मिलती है विटामिन से। तो ऑप्शन इसका ए बिल्कुल सही है। अगला हमारा प्रश्न है, विटामिन के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो विटामिन के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो विटामिनोलॉजी, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। विटामिन के अध्ययन को हम विटामिनोलॉजी कहते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, विटामिन को किन दो प्रकार में वर्गीकृत किया गया है? Super important.
तो विटामिन को किन दो प्रकार में वर्गीकृत किया गया है? तो दो प्रकार इसके हैं, वसा में घुलनशील विटामिन और पानी में घुलनशील विटामिन। तो इन्हें आप याद रखिएगा। तथा वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन से होते हैं? तो ए, डी, ई और के, ये चार विटामिन है जो कि वसा में घुलनशील होते हैं। और पानी में घुलनशील कौन से होते हैं? तो विटामिन बी और विटामिन सी। तो इन्हें भी आप याद रखिएगा। अगला हमारा प्रश्न है, निम्न में से किस विटामिन को सनशाइन विटामिन भी कहा जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो सनशाइन विटामिन किसे कहते हैं हम? तो vitamin D, sorry vitamin D इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जो विटामिन डी है इसको सनशाइन विटामिन के नाम से जाना जाता है। अगला हमारा प्रश्न है, मनुष्यों की आंख की रोशनी के लिए कौन सा विटामिन सबसे ज्यादा फायदेमंद होता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो मनुष्यों की आंख की रोशनी के लिए कौन सा विटामिन फायदेमंद होता है? तो विटामिन ए, यानी राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन जो बी है इसका बिल्कुल सही है। विटामिन ए जो होता है वह मनुष्य की आंखों के लिए सबसे अधिक फायदेमंद विटामिन होता है, तो विटामिन ए इसका राइट आंसर है। अगला हमारा है, किस विटामिन को एंटी कैंसर विटामिन कहा जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा विटामिन ए। जो विटामिन ए होता है इसको एंटी कैंसर विटामिन कहा जाता है। अगला हमारा है, किस विटामिन को एंटी इन्फेक्शन विटामिन कहा जाता है? तो एंटी कैंसर और anti infection vitamin vitamin A को ही कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विटामिन ए। तो दोनों को आपको याद रखना है। अगला हमारा है, विटामिन ए प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो विटामिन ए जो होता है वो प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है? तो उपयुक्त सभी, यानी कि गाजर, हरी सब्जी और मूली, यानी ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है, गाजर, हरी सब्जी और मूली में विटामिन ए प्रचुर मात्रा में मिलता है। अगला हमारा है, किस विटामिन को रोग प्रतिरोधक विटामिन भी कहा जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो विटामिन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो विटामिन ए होता है उसको हम रोग प्रतिरोधक विटामिन भी कहते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, रतौंधी यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस को अन्य किस नाम से जाना जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो नाइट ब्लाइंडनेस यानी कि रतौंधी को अन्य किस नाम से जानते हैं हम? तो रेटिनॉल, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल से रेटिनॉल के नाम से। अगला हमारा है, कौन सा विटामिन मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो कौन सा विटामिन है जो मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करता है? तो ऑप्शन ए, यानी कि जो विटामिन ए होता है वह मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करता है। अगला हमारा प्रश्न है, पुरुषों एवं स्त्रियों में जनन की बीमारी किस विटामिन की कमी के कारण होती है? तो पुरुषों एवं स्त्रियों में जनन की जो बीमारी होती है वो विटामिन ई की कमी के कारण होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विटामिन ई की कमी के कारण। अगला हमारा है, विटामिन का मुख्य कार्य क्या होता है?
तो विटामिन का जो मुख्य कार्य होता है वो होता है भोजन के उत्प्रेरक के रूप में कार्य करना, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। भोजन के उत्प्रेरक के रूप में कार्य करना विटामिन का मेन कार्य, मेन वर्क होता है। एक चीज आप नोट डाउन कर लीजिएगा, विटामिन से हमारे शरीर में किसी भी प्रकार की ऊर्जा नहीं मिलती, हमारे शरीर को किसी भी प्रकार की ऊर्जा नहीं मिलती है विटामिन से, इसे आप याद रखिएगा। अगला हमारा प्रश्न है, हमारे शरीर में कौन सा विटामिन सबसे तीव्रता से बनता है? तो हमारे शरीर में कौन सा विटामिन सबसे अधिक तीव्रता से बनता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन जो ई, मतलब ऑप्शन जो ए है विटामिन ई का, जो विटामिन ई है हमारे शरीर में सबसे अधिक तीव्रता से बनता है। अगला हमारा है विटामिन ई का रासायनिक नाम आपसे पूछा जा रहा है कि विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या होता है। तो विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या होता है? टोकोफेरॉल, यानी जो ऑप्शन इसका है सी बिल्कुल सही, टोकोफेरॉल जो होता है यह विटामिन ई का रासायनिक नाम होता है। अगला हमारा प्रश्न है, किस विटामिन को सौंदर्य विटामिन कहा जाता है? तो कौन से विटामिन को हम सौंदर्य विटामिन कहते हैं? तो विटामिन ई, यानी ऑप्शन जो ए है हमारा बिल्कुल सही है, विटामिन ई को हम सौंदर्य विटामिन भी कहते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विटामिन शरीर में बनने वाले हानिकारक रसायन को नष्ट कर देता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो वह कौन सा विटामिन है जो शरीर में बनने वाले हानिकारक रसायन को नष्ट कर देता है? तो विटामिन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। विटामिन ई जो होता है वह हमारे शरीर में बनने वाले हानिकारक रसायन को नष्ट कर देता है। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही, विटामिन ई। अगला हमारा प्रश्न है, निम्न में से पैंथोथेनिक अम्ल किसका रासायनिक नाम है? तो पैंथोथेनिक अम्ल किस विटामिन का रासायनिक नाम होता है? तो विटामिन बी फाइव का, यानी ऑप्शन जो बी है इसका बिल्कुल सही, जो विटामिन बी फाइव होता है उसका रासायनिक नाम होता है पैंथोथेनिक अम्ल, तो इसे आप याद रखिएगा। अगला हमारा प्रश्न है, किस विटामिन की कमी के कारण बाल गिरते हैं? सुपर इंपॉर्टेंट। तो किस विटामिन की कमी के कारण बाल गिरते हैं? तो विटामिन बी सेवन, यानी ऑप्शन जो बी है इसका बिल्कुल सही, विटामिन बी सेवन की कमी के कारण जो है बाल गिरते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों में खून आता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो कौन सी विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों में खून आता है? तो विटामिन सी, यानी ऑप्शन जो सी इसका बिल्कुल सही है, विटामिन सी की कमी के कारण मसूड़ों में खून आता है। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, मूत्र में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा विटामिन पाया जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो मूत्र में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो विटामिन सी, यानी ऑप्शन जो सी है इसका बिल्कुल सही है, जो विटामिन सी होता है वह मूत्र में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने टोटल बयालीस सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर कर लिया है जो कि विटामिन पे आधारित थे। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.